हेलो एवरीवन, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग देखने वाले हैं जो एक कल नोटिफिकेशन आया है यूजीसी यूजीसी के द्वारा पीएचडी को लेकर के, है ना, नेट एग्जाम को लेकर के। तो उसके बारे में आज डिटेल में हम समझेंगे। तो इस वीडियो लेक्चर के थ्रू मैं बता दूं कि जब यूजीसी का जो नेट एग्जाम जो होता था, नेट एग्जाम जो होता था ना, अब उसको कंपलसरी कर दिया गया अगर आपको पीएचडी करना है तो। क्योंकि जैसे UGC NET exam में क्या होता था, पहले तीन के दो कैटेगरीज में अगर सर्टिफिकेट रिलीज किया जाता था, रिजल्ट रिलीज किया जाता था, पहला था आपका जेआरएफ और दूसरा था एलएस, है ना। अब क्या करेगा, अब एक थर्ड कैटेगरी भी उसमें इंक्लूड कर दिया गया है, जिसके थ्रू जब तक आप नेट एग्जाम नहीं देंगे पीएचडी नहीं कर सकते। जो थर्ड कैटेगरी है वो पीएचडी में एडमिशन लेने के लिए आपको उसको लागू कर दिया गया है, ठीक है। ये अभी इसी सेशन से लागू कर दिया गया है, सबको डिटेल में समझेंगे। इस वीडियो लेक्चर में भी देखने वाले हैं पब्लिक नोटिफिकेशन जो आया है, है ना, यूजीसी के द्वारा, उसको भी हम लोग डिटेल में देख लेंगे। तो मैं बता दूं ये सबको करने के पीछे रीजन क्या है। सबसे पहले देखिए, आप अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में एक तो आपके पास नेट एग्जाम देते थे, अगर जेआरएफ हो जाता था तो आपको इंडिया में कहीं पर भी आपको एडमिशन मिल जाता था पीएचडी के लिए, है ना। और एलएस होने से एलएस होने पर भी आपको मिल जाता था। बट होता यह था कि बहुत सारे स्टेट यूनिवर्सिटीज़ है या बहुत सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है, वो सेपरेट अपना एग्जाम कंडक्ट कराता था पीएचडी एडमिशन को लेकर के, जिसके पास नेट या फिर जेआरएफ नहीं होता था, है ना। तो इन्हीं को देखते हुए अलग अलग टाइमिंग पे होने की वजह से बहुत सारा प्रॉब्लम्स आते थे स्टूडेंट्स को लेकर के, है ना। क्योंकि अलग अलग टाइम पे अगर अलग अलग यूनिवर्सिटी एग्जाम करा रहा था तो आपको अलग अलग यूनिवर्सिटी में जा करके एग्जाम देना पड़ता था। तो इसी को देखते हुए यूजीसी के द्वारा अभी जो कमेटी गठित की गई थी उसमें यही डिसाइड किया गया है कि जो UGC NET exam जो देंगे उनको भी पीएचडी में एडमिशन देने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। अगर मान लो नेट क्वालिफाइड भी नहीं हो आप, आप जेआरएफ भी नहीं हो, फिर भी आप जो भी नेट एग्जाम दिए हो उसके बेस पे आपको एक परसेंटाइल स्कोर कार्ड मिलेगा, उसके बेस पे आपको अब एडमिशन मिलेगा स्टेट यूनिवर्सिटीज़ और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन लेना है आपको पीएचडी में। तो मतलब आप सेंट्रल यूनिवर्सिटी या फिर जो स्टेट यूनिवर्सिटीज़ है वो कोई एग्जाम कंडक्ट नहीं कराएगा पीएचडी एडमिशन को लेकर के, है ना। आपको यूजीसी के नेट स्कोर कार्ड के यूजीसी या नेट जो स्कोर कार्ड होता है ना, उसी के बेस पे आपको एडमिशन लेना पड़ेगा पीएचडी में। तो अब क्या हो गया, अब आप, अगर आपको पीएचडी करना है तो नेट एग्जाम देना आप तो आप, आपके लिए कंपलसरी हो गया है। विदाउट नेट एग्जाम आप पीएचडी नहीं कर सकते, ये समझ लीजिए अब, है ना। क्योंकि अब डायरेक्टली एग्जाम किसी भी यूनिवर्सिटीज या कॉलेजेस का डायरेक्टली एग्जाम नहीं होगा पीएचडी एडमिशन को, ठीक है। तो इस वीडियो लेक्चर को देखेंगे हम। कल का नोटिफिकेशन है सत्ताईस तारीख के डेट में, जो आज की न्यूज़पेपर में यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है। तो इसी को हम लोग समझ लेते हैं क्या चीज़ है ये और कब से लागू हो रहा है, इसका वैलिडिटी कब तक रहेगा, जो स्कोर कार्ड मिलेगा, सबको डिटेल में हम समझने वाले हैं इस वीडियो लेक्चर में। तो अब देखिए, अब तीन कैटेगरी में जारी किया जाएगा नेट का रिजल्ट। तीन कैटेगरी में पहले दो होता था, तीसरा जो कैटेगरी है वो पीएचडी नामांकन के लिए होगा। पीएचडी में अगर आपको एडमिशन लेना है कहीं पर भी हो, मैं बोला ना स्टेट यूनिवर्सिटीज हो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में, कहीं पर भी हो, आपको पीएचडी एडमिशन नेट एग्जाम देना कंपलसरी होता है। समझ लेते हैं इसको। तो जून से देखो, जून से लागू होगा नया सिस्टम, यूजीसी ने जारी किया है गाइडलाइन, जून से जारी हो जारी हो जाएगा।
और देखिए तीसरा कैटेगरी मैंने पीएचडी के लिए बोला है। ये शैक्षणिक सत्र कब से लागू हो जाएगा, 24-25 से लागू भी कर दिया गया है। शैक्षणिक सत्र 24-25 से, मतलब अब जो आएगा सेशन सत्र जो आएगा शैक्षणिक सत्र है ना, उसमें लागू कर दिया गया है। अब इसमें तीन कैटेगरी बता दिया। देखिए यहाँ पर ये भी लिखा है, जानकारी के मुताबिक इसके तहत इंट्रेंस टेस्ट का 70% वेटेज और साक्षात्कार का 30% वेटेज देने को कहा गया है। इसको भी समझने वाले हैं, अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देखेंगे। तो जेआरएफ क्वालिफाई किया तो हर कैटेगरी में होगा मान्य। जैसे कि हम पहले भी जानते हैं कि जो जेआरएफ क्वालिफाई कर लेते हैं वो रिसर्च के में भी जा सकते हैं, पीएचडी भी कर सकते हैं और आप assistant Professor के लिए भी एलिजिबल हो सकते हैं। तो इसी को डिटेल में देखते हैं। पब्लिक नोटिफिकेशन जो आया है यूजीसी का, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अगर आपको पीएचडी करना है तो अब क्या-क्या रूल्स में चेंजेस हुआ है यूजीसी के द्वारा, ये भी हम देख लेते हैं, है ना। तो ये है यूजीसी का ऑफिशियल नोटि-, पब्लिक नोटिफिकेशन है, ये देख सकते हैं यहाँ पर मार्च 27 को है, है ना। तो national eligibility test as an entrance test for the admission to PhD. तो नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट जो नेट का एग्जाम होता है, अब उसको एज अ इंट्रेंस टेस्ट लिया जाएगा एडमिशन पीएचडी के लिए, ठीक है। तो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है ना, conduct the national eligibility test through the national testing agency, जो एनटीए एग्जाम लेता है। The NTA is conducted twice in year, तो दो बार होता है एक साल में, है ना, इन जून एंड दिसंबर। तो currently the NET score are used as a to award JRF fellowship. अभी जो नेट क्वालिफाइड होते हैं तो दो कैटेगरी में आपको सर्टिफिकेट मिलता है, या तो जेआरएफ मिलता है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप मिलता है, या eligibility for appointment as a assistant professor for those with master degree. तो अभी दो कैटेगरी में मिलता था, अब इसी को एक्सटेंड करके तीन कैटेगरी कर दिए गए हैं। तो many universities conduct their entrance test for admission to their PhD program. बहुत सारी यूनिवर्सिटीज क्या कंडक्ट करता है ना, तो requiring the student to write multiple PhD entrance test. तो होता क्या था कि अलग-अलग यूनिवर्सिटी जब अलग-अलग इंट्रेंस टेस्ट करता था पीएचडी के लिए, तो बच्चों को क्या, स्टूडेंट्स को क्या होता था, मल्टीपल एग्जाम देना पड़ता था, बहुत सारे एग्जाम देने पड़ते थे। To help the student with one national entrance test for PhD admission as a part of the implementing national education policy. तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के तहत कि वन नेशन में एक ही इंट्रेंस टेस्ट होना चाहिए फॉर पीएचडी एडमिशन के लिए। तो इसीलिए अब क्या कर दिया गया है, नेट को, UGC NET exam को अब कंपलसरी कर दिया गया है कि वो आपको, अगर आपको पीएचडी करना है, कहीं से भी करना है, तो UGC NET exam तो आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो based on the expert committee, देखिए रिकमेंडेशन फिफ-, फिफ-, 578 मीटिंग हेल्ड हुआ था 13 मार्च 2024 को, इसमें डिसाइड किया गया है। तो इसमें क्या डिसाइड किया गया है ये भी देख लेते हैं। तो देखो फ्रॉम जून 24 ऑनवर्ड्स लिखा है साफ साफ, देखिए जून 24 ऑनवर्ड्स मतलब इसी जून से, है ना, क्या कर देगा, NET candidate will be declared eligible in three categories. अब तीन कैटेगरीज में जो UGC NET का स्कोर कार्ड को रिलीज किया जाएगा। पहला कैटेगरी क्या है, eligible for admission to PhD with JRF. पहला कैटेगरी अगर आप जेआरएफ कर लेते हैं, जैसा अभी होता है ना, जो अभी चल रहा है वैसा ही अगर आप जेआरएफ कर लेते हैं तो आप पीएचडी के लिए एडमिशन तो ले ही सकते हैं, साथ ही साथ assistant Professor के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं। सेकंड कैटेगरी है admission to PhD without JRF. जैसे कि अभी देखते हैं हम लोग नेट एग्जाम होता है, है ना, तो नेट एग्जाम होता है तो ओनली ने-, नेट या फिर एलएस होता है लेक्चरशिप के लिए, तो उसके बेस पे भी हम कहीं जगह पीएचडी कर सकते हैं, है ना, और साथ ही साथ हम assistant Professor के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। लेकिन जो थर्ड कैटेगरी होगा, जो स्कोर कार्ड आपको मिलेगा नेट एग्जाम का, UGC NET exam जो कंडक्ट कराएगी, है ना, एनटीए के द्वारा, उसका जो थर्ड कैटेगरी होगा उसमें क्या होगा, आपको स्कोर कार्ड मिलेगा। देखिए आप पहला तो आप जेआरएफ कर लिए, जेआरएफ में आप पीएचडी भी कर सकते हैं जैसे अभी चल रहा है, है ना, और आप साथ ही साथ क्या कर सकते हैं, assistant Professor के लिए एलिजिबल है। दूसरा कैटेगरी क्या होता है, जो नेट एग्जाम, जो नेट का स्कोर कार्ड मिलता है, अगर एलएस हो गया आपका, लेक्चरशिप हो गया, तो आप assistant Professor के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। साथ ही साथ आप पीएचडी के लिए भी आप एलिजिबल हो गए हैं। पहले भी होता था एनआईटीज आईआईटीज में नेट एग्जाम के थ्रू भी पीएचडी एलिजिबल होते हैं और स्टेट यूनिवर्सिटीज में भी होता है। अब थर्ड कैटेगरी लेकर आया है, अगर आप एलएस नहीं हो क्वालिफाई कर पाते, अगर आप नेट, आपका नेट क्लियर नहीं हो रहा है, अभी अगर टर्म में बात करें तो उसको नेट क्लियर बोलते हैं ना, अगर आपका नेट क्लियर नहीं है, लेक्चरशिप नहीं है, फिर भी आप उस स्कोर कार्ड के बेस पे पीएचडी कर सकते हैं अलग अलग जगह से, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, एलिजिबल फॉर पीएचडी ओनली, और इसमें ना तो आपको जेआरएफ सर्टिफिकेट मिलेगा और ना ही आपको एलिजिबल assistant Professor के लिए होगा। तो तीन कैटेगरी रिलीज कर दी, इसको भी देख लेते हैं एक बार फिर से। तो कैटेगरी वन है जिसमें देखो जेआरएफ हो, जेआरएफ है तो यस आपको पीएचडी भी कर पाएंगे, assistant Professor भी बन पाएंगे और पीएचडी एडमिशन भी ले पाएंगे, पहला कैटेगरी। दूसरा कैटेगरी में आपके पास जेआरएफ नहीं होगा, जो लेक्चरशिप होगा उसमें assistant Professor के लिए एलिजिबल हो जाएंगे और पीएचडी के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। और तो जो थर्ड कैटेगरी होगा ओनली एडमिशन टू पीएचडी, है ना, ओनली एडमिशन टू पीएचडी, इसमें क्या होगा, ना तो आपके पास जेआरएफ है मतलब इस फेलोशिप नहीं मिलेगा, ना ही आपको लेक्चरशिप का मिलेगा कुछ, क्योंकि आपका एलएस क्लियर नहीं हुआ है, आपका नेट क्लियर नहीं हुआ है। बट जो नेट का स्कोर कार्ड जो आपको मिलेगा ना, उसके बेस पे आपको पीएचडी एडमिशन तो आपको मिल जाएगा। सिंपल सी बात है, अगर सिंपल इसको कंक्लूड करें तो यही है कि आप जो स्टेट कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ में जो एडमिशन टेस्ट होता था पीएचडी के लिए उसको कोलैप्स कर दिया गया है। उसके जगह जो नेट का स्कोर कार्ड आप देते हैं ना, उसके बेस पे आपको एडमिशन दिया जाएगा। जैसे अभी क्या होता है, अगर हम नेट एग्जाम देते हैं तो हमें अगर जेआरएफ हो गया तो जेआरएफ वाले में हमें रिजल्ट मिलता है, अगर नेट हो गया तो नेट। अब बाकी लोगों का हमें कोई स्कोर कार्ड बस मिलता है हमें, है ना, जो, जो नेट और जेआरएफ जिनका नहीं हो पाता है उनको सिर्फ स्कोर कार्ड मिलता है। तो अब उसको हम क्या बोलते थे, पहले नेट क्लियर नहीं हुआ है बोलते थे, लेकिन अब वही नेट क्लियर नहीं हुआ है जो है वो जो स्कोर कार्ड आपको मिलेगा ना, वो परसेंटाइल के फॉर्म में स्कोर कार्ड जो मिलेगा आपको, उसी के बेस पे आपको एडमिशन लेना पड़ेगा पीएचडी एडमिशन में। तो आपको पीएचडी करना है, कहीं से भी करना है, चाहे स्टेट कॉलेजेस से हो, स्टेट यूनिवर्सिटीज से हो। तो इसमें क्या हो रहा था, अब आपको नेट देना पड़ेगा। इसको समझेंगे क्यों ऐसा किया गया है। तो the result of NET will be declared in a percentile along with the marks obtained by candidate to utilize the marks of admission. देखिए अब यहाँ पे क्लियरली बोला गया है कि जो रिजल्ट जो रिलीज किया जाएगा ना, उसमें परसेंटाइल भी लिखा रहेगा अलॉन्ग विद the marks, और उसमें मार्क्स मेंशन रहेगा, आपको कितना नंबर मिला है आपको UGC NET exam में, उसी मार्क्स के बेस पे आपको पीएचडी में एडमिशन मिलने वाला है। तो JRF qualified students are admitted into the PhD program based on the interview as a as per the University Grant Commission, जो अभी चलते आ रहे हैं रेगुलेशन 2022 के तहत। जो जेआरएफ कैंडिडेट है उनको सीधा इंटरव्यू देना पड़ेगा और उनको डायरेक्टली आपको पीएचडी में एडमिशन मिल जाएगी, उनके पास जूनियर रिसर्च फेलोशिप भी है। For student who qualify in category two and three, अब देखो देखिए जो कैटेगरी टू और कैटेगरी थ्री में जो क्वालिफाइड होते थे होंगे, मतलब जो ओनली लेक्चरशिप के लिए होंगे, जिनका नेट क्लियर होगा, जेआरएफ की बात नहीं कर रहा हूँ, जेआरएफ वाले को डायरेक्टली एडमिशन मिलेगा पीएचडी में, लेकिन जो नेट क्लियर होगा उनके बेस यहाँ पे समझते हैं, जिनका जेआरएफ होगा उनको डायरेक्टली इंटरव्यू में आपको लेना है और उसके बेस पे उनको PhD एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन जिनका नेट बस क्लियर है, एलएस क्लियर है, लेक्चरशिप क्लियर है और जो नेट एग्जाम दिए हैं, जो लेक्चरशिप क्लियर है और जो नेट एग्जाम दिए हैं, उनके लिए एक पैटर्न लेके आया गया है कि कैसे उनको PhD में एडमिशन दिया जाएगा। तो उनके लिए क्या 70% weightage will be given for the test score. तो जितना भी आपका मार्क्स मिलेगा ना जो स्कोर कार्ड में, उसका 70% वेटेज आपको मिलेगा, प्लस 30% वेटेज आपको इंटरव्यू में मिलेगा। तो दोनों का मार्क्स को जोड़ने के बाद फाइनल जो स्कोर कार्ड होगा उसके बेस पे आपको स्टेट यूनिवर्सिटीज हो कि कहीं पर भी हो, है ना, यूनिवर्सिटीज जहाँ पर भी एडमिशन लेना है PhD में, उसके बेस पे आपको क्या मिलेगा, PhD में एडमिशन मिलेगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है कि अब आपको नेट क्लियर हो जाए तो भी 70% मार्क्स स्कोर ही आपको काउंट होगा। नेट अगर आपको क्लियर भी है, मैं बता रहा हूँ लेक्चरशिप के लिए अगर क्लियर है नेट तो भी आपको उसका मार्क्स 70% काउंट होगा और 30% इंटरव्यू का काउंट होने के बाद आपको एडमिशन मिलेगा। और अगर आपका नेट जेआरएफ कुछ भी नहीं हुआ है तो भी जो भी अगर आप एग्जाम दिए हैं, अगर उसको उसके, उसके बेस पे आपको परसेंटाइल या फिर मार्क्स मिलेगा, सर्टिफिकेट स्कोर कार्ड है आपके पास, तो उसका भी 70% काउंट होगा, 30% इंटरव्यू के बेस पे आपको एडमिशन मिलने वाला है। 30% weightage of the interview for the admission to PhD program. तो the PhD admission will be based on the combined merit list, NET marks and marks obtained in the interview. तो जो फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनेगा PhD एडमिशन के लिए किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी उसी के बेस पे बनाएगा बोल रहा है। एक तो क्या करना पड़ेगा उसको, नेट एग्जाम के इस मार्क्स को देखना पड़ेगा और कितना है, और साथ ही साथ इंटरव्यू का दोनों मिला करके, जैसे कि मैंने बता दी ये चीज़ इंपॉर्टेंट। तो the marks obtained NET by candidate in category 2 and will be valid for a period of 1 year of admission of PhD। ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है कि जैसे अभी हम लोग देखते हैं, एक बार हम नेट क्लियर कर लेते हैं, है ना, एक बार हम नेट क्लियर कर लेते हैं एलएस के लिए, तो हम लेक्चरशिप के लिए फॉर एवर के लिए हमारे पास वैलिड टाइम मिल जाता है, मतलब ऑलवेज, मतलब हमेशा के लिए हमें वैलिड रहता है हमारे लिए सर्टिफिकेट। लेकिन PhD एडमिशन लेना है आपको, तो PhD एडमिशन लेने के लिए उसके लिए वैलिड टाइम बता दिया, period of 1 year of PhD admission. तो 1 ईयर के अंदर आपको PhD एडमिशन लेना पड़ेगा अगर आप नेट क्वालिफाइड होते हैं। और अगर उस मार्क्स, क्योंकि देखिए अब यूनिवर्सिटी या कॉलेजेस में अगर आपको PhD करना है तो नेट एग्जाम तो देना पड़ेगा, और नेट एग्जाम देना पड़ा उसके बेस पे जो भी आपको मार्क्स मिला वो 1 ईयर के लिए वैलिड है। 1 ईयर के बाद उस सेकेंड एग्जाम देना पड़ेगा, फिर से आपको नेट एग्जाम दे करके उस स्कोर कार्ड के बेस पे आपको क्या करना पड़ेगा, PhD में एडमिशन लेना पड़ेगा। तो ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है, क्योंकि है ना द नोटिफिकेशन ऑफ बुलेटिन ये सब आपको यूजीसी की वेबसाइट में भी मिल जाएगा, ठीक है। तो समझते हैं ऐसा क्यों किया गया है, है ना, ऐसा करने के पीछे रीज़न क्या है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, एक पॉइंट तो ये है कि जो मल्टीपल एग्जाम देना पड़ता था, मल्टीपल एग्जाम स्टूडेंट को देना पड़ता था अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस के लिए, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। दूसरा ये था कि स्टेट कॉलेजेस या यूनिवर्सिटी अपने स्टूडेंट्स को फेवर करते थे, है ना। जो भी स्टेट कॉलेजेस थे या फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज थे, जो भी वो कॉलेजेस क्या करता था, अपने स्टूडेंट्स को फेवर करते थे पीएचडी में एडमिशन के लिए, है ना। तो इस वजह से थोड़ा प्रॉब्लम होता था अदर स्टूडेंट्स को, अगर डिफरेंट कॉलेजेस में जाकर के, अगर वो चाहे डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में जाकर के पीएचडी करना चाहे, थोड़ा प्रॉब्लम होता था, इंट्रेंस एग्जाम हो या इंटरव्यू हो कुछ भी। तो इसलिए अब क्या कर दिया गया है कि आपको ट्रांसपेरेंट होगा। अब अब आप नेट एग्जाम दिए रहेंगे, नेट एग्जाम कंडक्ट कौन कराता है, एनटीए के द्वारा, जो ऑल ओवर इंडिया में एक ही जने है जो कराने वाला है ना, तो वो कराएगा, एक, एक ही ऑर्गेनाइजेशन है। अब यूनिवर्सिटी डिफरेंट डिफरेंट अपने अपने लेवल के हिसाब से इंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराते थे, जिससे प्रॉब्लम होता था स्टूडेंट को पढ़ने में भी। तो ये सब चीज़ें हैं जो अब इसमें सॉर्ट आउट हो गया है। तो आप याद रखेंगे कि वैलिड है इसको one year, one year valid के बाद आपको इसको फिर से एग्जाम देना पड़ जाएगा अगर पीएचडी में। तो मैं इसको कंक्लूड कर दूं तो पहला आपको नेट एग्जाम देना है, UGC NTA NET exam, है ना, चाहे साइंस वालों के लिए C R U, C S I R U G C N T A NET exam. सबसे पहला आपको जे आर एफ सर्टिफिकेट मिलेगा, जैसे अभी भी मिलता है। तो जे आर एफ अगर आपको मिलता है तो आप लेक्चरशिप के लिए भी एलिजिबल है, assistant Professor के लिए भी, और साथ ही साथ पीएचडी के लिए एलिजिबल है। डायरेक्टली उनका हो जाएगा, है ना, उनका सीधा इंटरव्यू होगा, उनमें सेवेंटी परसेंट इसका स्कोर कार्ड कैलकुलेट होगा, ऐसा कुछ नहीं है, सीधा इंटरव्यू होगा। सेकंड है आपका लेक्चरशिप होता है, एलएस होता है, एलएस होगा तो आप assistant Professor के लिए एलिजिबल है, जो लाइफ टाइम है उसका वैलिडिटी। लेकिन उस एलएस में जो मार्क्स मिला है आपको, आपको नेट तो क्लियर हो गया है, नेट में जो क्लियर है, जो आपको मार्क्स ऑब्टेन हुआ रहेगा वो सिर्फ वन ईयर के लिए वैलिड रहेगा। अगर पीएचडी में एडमिशन लेना है तो उसके बेस पे अगर आपको सेवेंटी परसेंट उसका वेटेज होगा और थर्टी परसेंट आपका इंटरव्यू देना पड़ेगा, ठीक है। थर्ड कैटेगरी जो है, जिनका एलएस भी क्लियर नहीं है, जिनका जेआरएफ भी क्लियर नहीं है, फिर भी अगर नेट एग्जाम दिए हैं तो कुछ ना कुछ तो मार्क्स उनको मिला हुआ है, है ना, तो वो स्कोर कार्ड जो है उसके बेस पे भी आप एडमिशन ले सकते हैं पीएचडी में, तो कहीं भी कॉलेजेस में, तो उसका भी एक साल का वैलिड रहेगा वो स्कोर कार्ड का, और क्या बोलते हैं सेवेंटी परसेंट उसका भी कैलकुलेट होगा मार्क्स, और उसका थर्टी परसेंट इंटरव्यू का वेटेज करने के बाद आपको फाइनल एडमिशन मिल जाएगा। तो ये था ओवरऑल नोटिफिकेशन। तो अब यही क्लियर हो रहा है कि आपको अगर आपको पीएचडी करना है, कहीं से भी करना होगा, है ना, क्या करना पड़ेगा, नेट एग्जाम तो देना पड़ेगा, और नेट एग्जाम दे करके ही हम पीएचडी कर पाएंगे, ठीक है। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट था, यूजीसी के द्वारा अच्छा खासा अच्छा डिसीजन लिया गया है ये, है ना, काफ़ी अच्छा डिसीजन है, क्योंकि आप एक बार एग्जाम दीजिए, है ना, नेट एग्जाम देंगे आपको हर जगह काम आने वाला है, चाहे आप assistant Professor के लिए और आप पीएचडी एडमिशन के लिए, जूनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए, सबके लिए। तो ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव कहा जा सकता है, यूजीसी के द्वारा लिया गया है, है ना। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो में आपको हर एक चीज़ क्लियर कर दिया हूँ मैं, और आपको जो भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नए वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू।